नमस्कार, मैं नाजमिन खान और आप देख रहे हैं spn9news। नागरिकता संशोधन कानून को लेकर जहां एक तरफ अभी भी धरने पर बैठी हैं शाहीन बाग की सभी महिलाएं, वहां अलग-अलग राज्यों में भी विरोध दर्ज किया जा रहा है। आज इकहत्तरवां गणतंत्र दिवस है, इस मौके पर भी सब अंबेडकर के उसी संविधान को याद करते हुए देखे जा रहे हैं। हर जगह तिरंगा फहराया गया और उसके बाद अंबेडकर के संविधान को लेकर ये भी कहा गया कि हम सिर्फ उन्हीं के संविधान को मानेंगे। अब इसी के अलावा आपको बता दें, जहां तमाम लोग इसको लेकर विरोध दर्ज करवाते हुए नजर आ रहे हैं, वहीं कहीं ना कहीं कुछ ऐसी शख्सियत को लेकर विवाद भी खड़े हो जाते हैं कि वो क्यों नहीं आए, क्यों आगे नहीं दिखाई दिए। बॉलीवुड के तमाम सितारे, अ, जहां एक तरफ विरोध दर्ज भी कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं उसका समर्थन भी करते हुए देखे जा रहे हैं, और कहीं ना कहीं कुछ ऐसे भी हैं जो ना समर्थन में हैं ना विरोध में हैं और वो अपनी चुप्पी साधे हुए हैं और इसी चुप्पी को लेकर भी लोग उन पर निशाना साध रहे हैं। सिर्फ ये बॉलीवुड की ही बात नहीं है, आप अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग फील्ड की भी बात कर सकते हैं। अब ऐसे में आपको बता दें कि पूर्व क्रिकेटर इरफान पठान को लेकर भी विवाद शुरू हो गए हैं। सिर्फ विवाद एक मुद्दा था, एक अफवाह थी जो लोगों को भ्रमित की गई थी। उन्होंने एक टिकटॉक वीडियो बनाया था और उस वीडियो में वो एक जिप्सी में बैठे हुए थे, खुली जिप्सी थी और फूलों से सजी हुई थी, और इस जिप्सी में बैठे हुए, अ, बाहर जितने भी उनके समर्थक, उनके चाहने वाले थे, वो सभी तिरंगा हाथ में लिए हुए थे और नाचते गाते हुए दिखाई दे रहे थे। वहीं इरफान पठान भी काफी खुश थे और वो उनको हाथ हिलाते हुए संबोधित भी कर रहे थे। और कहा जा रहा था कि इरफान पठान दरअसल शाहीन बाग पहुंचे हैं, शाहीन बाग के उसी धरने पर जहां महिलाएं 48 दिन से वहां पर धरने पर बैठी हैं। तो इसको लेकर फिर से अफवाह शुरू हो गई और ये भी कहा जाने लगा कि एक और पठान, एक और शक्तिशाली व्यक्ति शाहीन बाग पहुंच चुका है इन महिलाओं का समर्थन करने के लिए। अगर इरफान पठान, अ, शाहीन बाग का समर्थन कर रहे हैं तो ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि करना भी चाहिए। जहां तमाम लोग विरोध कर रहे हैं नागरिकता संशोधन कानून का, शाहीन बाग में भी लगातार यही मामला चल रहा है। तो ऐसे में इरफान पठान अगर वहां पर जाएंगे तो बहुत अच्छी बात होगी, उन महिलाओं के लिए भी एक हौसला बनता हुआ देखा जाएगा कि इरफान पठान वहां पर मौजूद हो। लेकिन ये सब बातें अफवाह थी।
वो वीडियो भी एक तरह से लोगों को गुमराह करने के लिए फैलाया जा रहा था। दरअसल वीडियो 14 जनवरी का था और दिखाया जा रहा है कि 25 जनवरी 26 जनवरी का है वो। अब ऐसे में लोगों के अंदर काफी गुस्सा भी दिखाई दिया और कहा भी जाने लगा कि इरफान पठान अगर नागरिकता संशोधन कानून का विरोध करते हैं तो अपनी राय भी दें, क्योंकि जब चुप्पी जब हावी पड़ती है तो कहीं ना कहीं आलोचना तो ज़रूर होती है। तो ऐसे में कहा जा रहा है कि जो वीडियो वायरल हुआ था, जिसको लेकर अफवाह फैलाई जा रही थी, दरअसल वो वीडियो कोलकाता का है। कोलकाता पहुंचे थे इरफान पठान, वहां पर 4 जनवरी को ही उन्होंने क्रिकेट के सभी फील्ड से संन्यास ले लिया था। उन्होंने सभी तरीके से क्रिकेट से संन्यास ले लिया, जिसके तहत 14 जनवरी को उनको सम्मानित किया गया था कोलकाता में, और वीडियो भी वो वहीं का है। क्योंकि अब इरफान पठान टिकटॉक वीडियो में काफ़ी दिलचस्पी लेने लग गए हैं, तो इरफान पठान टिकटॉक वीडियो बनाते हुए कोलकाता के इन गलियों में दिखाई दे रहे थे। तो जिसको ये अफवाह बनाकर दिखाया गया कि वो शाहीन बाग पहुंचे हुए हैं। तो ऐसे में मुद्दा वही है, लेकिन लोगों को गुमराह किया जाता है, लोगों को बहकाया जाता है। लेकिन इरफान पठान अगर सच में शाहीन बाग जाते तो उनकी और उनके फैन उनको काफ़ी पसंद भी करते और एक तरह से नागरिकता संशोधन कानून का विरोध दर्ज करना इरफान पठान के लिए भी काफ़ी अहमियत हो जाता। तो ऐसे में ये मुद्दा इरफान पठान को लेकर उठा है। इसके अलावा भी तमाम लोगों के साथ ये देखा जा चुका है। शाहरुख खान से लेकर सलमान खान तक ने भी कोई अपनी ना तो विरोध में ना ही समर्थन में कोई दिलचस्पी नहीं दिखाई। भारत के नागरिक होने पर कई सवाल खड़े हो रहे हैं, उन्होंने इस मुद्दे पर कुछ कहा ही नहीं। या तो वो उनके समर्थन में उतरते या विरोध में उतरते, लेकिन उन्हें लगा अगर हम इनके दोनों ही पक्ष में कहीं जाते तो हम पर भी काफ़ी मुसीबतें आ जाती। तो आप देख सकते हैं पूरे भारत को एकजुट होकर लड़ाई लड़ी जा रही है, लेकिन ये बड़े-बड़े सितारे कहीं ना कहीं इन सब में गुम दिखाई दिए। तो ऐसे मुद्दे को लेकर आपकी क्या राय है जो अपनी अभी भी चुप्पी साधे हुए हैं, उन्हें तो चुप्पी तोड़नी चाहिए और ऐसे मुद्दों पर बढ़ चढ़कर अपनी भागीदारी देनी चाहिए, क्योंकि आप अगर बड़ी शख्सियत हैं, आप बड़े सितारे हैं, अगर आप कुछ बोलते हैं तो आपके फैंस पर काफ़ी असर पड़ता है और वो असर अच्छा हो इसलिए आपको विरोध दर्ज ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि नागरिकता संशोधन कानून एक तरह से धर्म के आधार पर विभाजित करने को लेकर लाया गया है और ऐसा जनता जानते हुए भी ये विरोध दर्ज करती हुई नजर आ रही है। शाहीन बाग में इसका विरोध देखा जा रहा है, उत्तराखंड में, उत्तर प्रदेश में, असम में, तमाम राज्यों में विरोध देखा जा रहा है, क्योंकि वो जानती है जो हो रहा है गलत हो रहा है, इस एक्ट की जरूरत नहीं है भारत को। तो ऐसे में बड़े-बड़े सितारे अगर चुप हैं, इस चुप्पी को लेकर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं और देखते रहें SPN9 news.